इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे हम लोग NTPC लिमिटेड के बारे में, जिसने कि क्वार्टर फोर के नंबर्स को पब्लिश कर दिया है। तो कंपनी की तरफ से एक फाइनल डिविडेंड की भी अनाउंसमेंट है जो कि साढ़े बत्तीस परसेंट का, और जो डिविडेंड है वो तीन रुपये पच्चीस पैसे प्रति शेयर का हमें देखने को मिल रहा है। तो चलिए देखते हैं इस बार के NTPC के जो कंसोलिडेटेड नंबर्स है वो हमें कैसे देखने को मिल रहे हैं। तो सारे फिगर ऑलरेडी करोड़ में, क्वार्टर फोर की अर्निंग से थ्री की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर फोर का डेटा आपको थर्ड रो में देखने को मिलेगा। तो बात करते हैं पहले रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की, जो कि ईयरली बेसिस पे फोर्टी फोर थाउजेंड से फोर्टी सेवन पे आ गया, क्वार्टरली फोर्टी टू थाउजेंड से फोर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अच्छे खासे सात आठ परसेंट की ग्रोथ है और ईयरली बेसिस पे भी आपको छः परसेंट का अपसाइड देखने को मिल रहा है। मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो forty five thousand two seventy eight crore का एस्टिमेट लगाया गया था, जो कि वहाँ से अगर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छे रिवेन्यू अप है। तो मार्केट एस्टिमेट को पूरी तरीके से बीट किया इन टर्म्स ऑफ रिवेन्यू। उसके बाद आप अदर इनकम ऐड करेंगे, क्योंकि इस बार अदर इनकम भी काफ़ी ज़्यादा हुई है as compare to the previous both quarter. Then आएगी टोटल इनकम, जो कि ईयरली forty four thousand seven forty four से फोर्टी एट थाउजेंड एट हंड्रेड पे आ गई, क्वार्टरली फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड से फोर्टी एट एट हंड्रेड पे। तो Q one Q plus Y and Y दोनों ही जगह काफ़ी अच्छा खासा जंप इस बार देखने को मिल रहा है। टोटल एक्सपेंसेस की बात करें तो थर्टी नाइन थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड पे आ गए ईयरली और थर्टी एट से फोर्टी पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। जिस तरीके से इनकम बढ़ी तो एक्सपेंसेस भी क्वार्टर प्लस ईयरली कंपनी के बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं total profit for the period. तो लास्ट ईयर की अगर बात करें क्वार्टर फोर की, तब फोर्टी एट हंड्रेड करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार सिक्स थाउजेंड फोर नाइन्टी पे आ गया और क्वार्टरली फिफ्टी टू हंड्रेड से बढ़ के आपको प्रॉफिट सिक्सटी फोर हंड्रेड पे देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी मैसिव ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। अगर ईयरली वाइज बात करें तो करीबन थर्टी टू परसेंट के अराउंड की ग्रोथ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी आपको इक्कीस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो इस बार के जो NTPC के प्रॉफिट हैं वो आपको क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो फिफ्टी एट हंड्रेड करोड़ के करीबन का अनुमान लगाया गया था, जो कि अगर आप देखेंगे तो वहाँ से काफ़ी अप देखने को मिल रहा है। तो मार्केट एस्टिमेट को पूरी तरीके से बीट किया है और इस बार के प्रॉफिट भी आपको काफ़ी अच्छे खासे देखने को मिलेंगे। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा कंपनी के ईपीएस में फाइव पॉइंट जीरो वन से सिक्स पॉइंट थ्री सिक्स पे आ गया ईयरली और फाइव पॉइंट थ्री टू से सिक्स पॉइंट थ्री सिक्स पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से प्रॉफिट बढ़े सेम ईपीएस में भी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल अगर फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर तेईस की अर्निंग लास्ट में, देन ट्वेंटी फोर का डेटा है। टोटल इनकम कंपनी की वन लाख सेवेंटी सेवन थाउजेंड से one lakh eighty one thousand crore पे आ गई। तो बहुत ही मैसिव इनकम बढ़ी है साल दर साल। एक्सपेंसेस की बात करें तो लास्ट ईयर जो एक्सपेंसेस थे वो वन लाख फिफ्टी फोर के थे, जो इस बार वन लाख फिफ्टी फाइव पे आ गए। इनकम बढ़ी तो खर्चे भी कंपनी के बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं टोटल प्रॉफिट, जो कि लास्ट ईयर कंपनी को seventeen thousand one twenty one crore का प्रॉफिट था, वो इस बार twenty one thousand three twenty two पे आ गया। तो साल दर साल भी काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं, सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा कंपनी के ईपीएस में। प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस भी 17.44 से 21.46 पे आ गया। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे NTPC के नंबर जो कि काफ़ी अच्छे हैं और मार्केट का जो अनुमान था, एस्टिमेट थे, उनको भी पूरी तरीके से बीट किया। तो बिल्कुल मार्केट का एक पॉजिटिव रिएक्शन होगा इस पर और शेयर प्राइस में भी अच्छी खासी तेज़ी आएगी। तो आपके पास NTPC के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।